कल दिनांक 27 जनवरी 2024 को शिक्षा विभाग बिहार सरकार की तरफ से बीपीएससी को एक पत्र आपका प्रेषित किया गया था, जिसमें आपके पूरक परीक्षा फल यानी सप्लीमेंट्री रिजल्ट के बारे में आपका जिक्र किया गया है। उसके साथ ही आप लोग यहाँ पर पदस्थापन को लेकर, पदस्थापन का मतलब विद्यालय में पोस्टिंग को लेकर, जो कि विद्यालय में आपका पोस्टिंग कब होगा, जब आपका यहाँ पर शिक्षा विभाग की तरफ से स्कूल आपका आवंटित जो है आपका कर दिया जाएगा, जो कि इसको लेकर शिक्षा विभाग की तरफ से एक डेट भी जो है आपका दिया गया है। इसको लेकर बात करने वाले हैं। देखिए इसमें खासतौर पर जो आप लोग यहाँ पर कन्फ्यूजन हो रहा है वो आपका यहाँ पर पूरक परिणाम को लेकर कि क्या यहाँ पर बीपीएससी की तरफ से टीआरई टू का जो सप्लीमेंट्री रिजल्ट है कल यानी कि उनतीस जनवरी 2024 को क्या कल आपका यहाँ पर सप्लीमेंट्री रिजल्ट बीपीएससी की तरफ से आपका जारी कर दिया जाएगा। अंत तक जुड़े रहेगा। निश्चित तौर पे इसके संदर्भ में जो कुछ भी आपका कंफ्यूजन या फिर डाउट रहेगा, पूरा कोशिश रहेगा कि इस वीडियो के माध्यम से हर एक चीज़ आपका क्लियर जो है आपका हो जाए। इसमें हम सिर्फ दो चीज़ के बारे में यहाँ पर बात करेंगे, एक तो आपके सप्लीमेंट्री रिजल्ट को लेकर और दूसरा आपका यहाँ पर है जो आपका स्कूल आवंटन और उसके बाद जो आप लोग का विद्यालय में जो आपका पदस्थापन होगा उसको लेकर। आप यहाँ पर विषय में देखेंगे तो आप यहाँ पर देखेंगे तो विषय से ही यहाँ पर क्या है कि जो आपका सप्लीमेंट्री रिजल्ट है उसको लेकर आप लोग का यहाँ पर कन्फ्यूजन हो रहा है। यहाँ पर आपका बोला गया कि शिक्षा विभाग बिहार के अधीन विज्ञापन संख्या सत्ताईस बटा दो हज़ार तेईस यानी बीपीएससी टीआरई टू के बारे में कि बीपीएससी टीआरई टू के अंतर्गत यहाँ पर विद्यालय अध्यापक के पदों पर नियुक्ति हेतु पूरक परीक्षा फल के संदर्भ में। देखिए ये जो आपका यहाँ पर बीपीएससी टीआरई टू बोला गया है और यहाँ पर जो आपका पूरक परीक्षा फल यानी सप्लीमेंट्री रिजल्ट के बारे में यहाँ पर आपका संबंध में जो आपका सब्जेक्ट है उसके बारे में बोला गया है। तो इसी को लेकर आप लोग यहाँ पर बोल रहे हैं कि कल यानी कि उनतीस तारीख को आपका जो टीआरई टू का सप्लीमेंट्री रिजल्ट है वो आपका यहाँ पर बीपीएससी की तरफ से जारी किया जाएगा। यहाँ पर आप देखेंगे प्रसंग में तो यहाँ पर आपके पत्रांक के बारे में जो है आपका जिक्र किया गया, जो भी इनकी तरफ से आपका पत्र भेजा गया है उसका जो पत्रांक है उसके बारे में जो है आपका बोला गया है। देखिए आप यहाँ पर देखेंगे तो यहाँ से यहाँ तक का जो आपका यहाँ पर जो यहाँ पर जो भी इनकी तरफ से आपके यहाँ पर लिखे गए हैं तो ये आपका जो बीपीएससी की तरफ से सबसे पहले यहाँ पर क्या है कि बीपीएससी की तरफ से शिक्षा विभाग को पत्र जो आपका भेजा गया था तो उस पत्र को आधार मानते हुए यहाँ पर क्या कि जो शिक्षा विभाग है उनके तरफ से यहाँ पर बोला गया है। और आप यहाँ पर नीचे देखेंगे तो इसमें जो आपके शिक्षा विभाग है उनके तरफ से यहाँ पर आपका बोला गया है। सबसे पहले यहाँ पर हम ऊपर वाले को देख लेते हैं तो यहाँ पर देखिए यहाँ पर आपका बोला गया है कि उपर्युक्त विषयक प्रासंग प्रासंगिक पत्र के आलोक में निर्देशानुसार कहना है कि आयोग द्वारा यह सूचित किया गया है। यानी यहाँ पर क्या है कि आयोग द्वारा यह सूचित किया गया है क्योंकि ये जो आपका पत्र है वो आपका शिक्षा विभाग की तरफ से है, तो यहाँ पर शिक्षा विभाग का कहना है कि आयोग द्वारा यानी बीपीएससी की तरफ से शिक्षा विभाग को ऐसा सूचना दिया गया है कि उनके शिकायत पोर्टल पर कतिपय शिकायतों को सही पाया गया है और चूंकि ये शिकायतें जो है आपके मूल परीक्षा फल का अंश है। यानी यहाँ पर क्या है कि जो बीपीएससी है, बीपीएससी की तरफ से यहाँ पर क्या है कि शिक्षा विभाग को सूचना जो है आपका दिया गया है कि जो यहाँ पर बीपीएससी का पोर्टल है उसमें यहाँ पर जो अभ्यर्थी हैं उनके तरफ से शिकायत जो है वो किया गया है और ये जो अभ्यर्थी हैं इन, इन अभ्यर्थियों का शिकायत जो है आपका सही पाया गया है। और नॉर्मल सी बात है जब इन अभ्यर्थियों का शिकायत सही पाया गया है तो इनका रिजल्ट भी बीपीएससी की तरफ से जारी किया जाएगा, जो कि आपने देखा था कि बीपीएससी की तरफ से इन लोगों का यहाँ पर जिनका शिकायत सही पाया गया था तो कुछ लोग का यहाँ पर रिजल्ट भी जो है बीपीएससी की तरफ से आपका जारी कर दिया गया है। तो यहाँ पर बीपीएससी की तरफ से ये बोला गया कि ये जो इस तरीके से शिकायत सही पाए जाने पर इनका जो रिजल्ट जारी किया जा रहा है वो आपका यहाँ पर मूल परीक्षा फल का ही यहाँ पर अंश है। यानी एक तरीके से देखेंगे तो ये शिकायत वाला जो आपका रिजल्ट है ये आपका मेन बीपीएससी टीआरई टू का आपका रिजल्ट है, इसे आप यहाँ पर सप्लीमेंट्री रिजल्ट मत समझिएगा, ऐसा आपका बीपीएससी की तरफ से शिक्षा विभाग को बोला गया है और शिक्षा विभाग की तरफ से ऐसा आपका जो है बोला जा रहा है कि ये जो आपका रिजल्ट है वो आपका यहाँ पर मूल ही रिजल्ट है, सप्लीमेंट्री रिजल्ट आपका नहीं है। आगे आपका यहाँ पर बोला गया है कि अतः इन परीक्षा फल मतलब अतः इनका जो है आपका परीक्षा फल घोषित जो है आपका किया जा रहा है, जो कि आप सभी लोगों को पता है कि कुछ लोगों का जारी भी कर दिया गया है और कुछ लोगों का जो शिकायत है अभी और यहाँ पर क्या है कि आप लोग का रिजल्ट बीपीएससी की तरफ से आपका जारी किया जाएगा। फिर आगे यहाँ पर आपका बोला गया, तो यहाँ से आप देखेंगे तो यहाँ पर शिक्षा विभाग की तरफ से बोला गया है कि ये जो आपका पत्र यानी उक्त सम, उक्त संबंध में यहाँ पर इस संबंध में उक्त पत्र में परीक्षा फल घोषित करने की कोई तिथि अथवा यहाँ पर कोई समय यहाँ पर निर्धारित नहीं की गई है। यानी यहाँ पर क्या कि ये जो पत्र बीपीएससी की तरफ से शिक्षा विभाग के पास भेजा गया था, तो यहाँ पर शिक्षा विभाग की तरफ से यहाँ पर कहना है कि जो आप यहाँ पर रिजल्ट जारी कर रहे हैं तो रिजल्ट जारी करने का ना ही कोई आप यहाँ पर कोई तिथि बताए हैं और ना ही आप यहाँ पर कोई समय जो है वो आप यहाँ पर निर्धारित किए हैं। और जब आपके मतलब जब आपको लगा कि आप, आपका शिकायत जो है आपने चेक किया सही पाया और उसके बाद आप यहाँ पर रिजल्ट जो है जारी कर दे रहे हैं। तो अब यहाँ पर क्या कि शिक्षा विभाग की तरफ से वहीं जो आप लोग का डेट है और जो आपका यहाँ पर निर्धारित तिथि है उसको लेकर यहाँ पर शिक्षा विभाग की तरफ से जो आपकी बीपीएससी है उनको यहाँ पर बोला, बोला गया है और उसी के संदर्भ में ये आपका पत्र आपका प्रेस मतलब पत्र बीपीएससी को जो है आपका भेजा गया है। यहाँ पर आपका बोला गया है कि इस संबंध में यह इस संबंध में यह भी उल्लेखनीय है कि टीआरई टू के आधार पर आयोग से प्राप्त अनुशंसा एवं टीआरई फर्स्ट के पूरक जो आपका पूरक यानी जो टीआरई फर्स्ट का जो सप्लीमेंट्री रिजल्ट है उससे यहाँ पर प्राप्त अनुशंसा के अनुशंसा के आलोक में नियुक्ति एवं पदस्थापन पदस्थापन की कार्रवाई 31 जनवरी 2024 तक यहाँ पर पूरी जो है आपकी कर ली जाएगी। अब यहाँ पर ध्यान रखिएगा कि जो आपका टीआरई टू के आधार पर अनुशंसा बोला गया है तो इसमें यहाँ पर क्या है कि जितने भी चयनित शिक्षक अभ्यर्थी जो आप लोग का मेन जो आपका रिजल्ट था, जो कि मेन रिजल्ट में आप लोग यहाँ पर शामिल थे और उसके बाद आप लोग काउंसलिंग वगैरह कराने के बाद क्या है कि आप लोग काउंसलिंग और तदर्थ नियुक्ति पत्र लेने के बाद या तो आप आवासीय प्रशिक्षण में होंगे या तो आप बीआरसी के माध्यम से जो आप लोग को स्कूल टैग किया गया है उस स्कूल में होंगे। तो इसके बारे में यहाँ पर आपका बोला जा रहा है। ये तो आपका इस तरीके से हो गया। इसमें और यहाँ पर ऐड कर लीजिएगा कि जिनका यहाँ पर शिकायत सही पाए जाने पर उनका रिजल्ट बीपीएससी की तरफ से जारी किया जा रहा है, तो आपका भी जो रिजल्ट है वो आपका यहाँ पर मेन जो आपका रिजल्ट है उसी रिजल्ट में आप लोगों को भी यहाँ पर शामिल जो है आपका किया जा रहा है। तो ये आपका टीआरई टू का हो गया और टीआरई फर्स्ट का भी आप सभी लोग को पता है कि टीआरई फर्स्ट का जो सप्लीमेंट्री रिजल्ट जारी किया गया था तो वो भी आपका टीआरई टू का जो मेन रिजल्ट था उसी के साथ आपका जारी किया गया था, जो कि यहाँ पर जो सप्लीमेंट्री रिजल्ट में होंगे आप लोग भी काउंसलिंग वगैरह कराने के बाद औपबंधिक नियुक्ति पत्र लेने के बाद या तो आवासीय प्रशिक्षण में होंगे या तो आप यहाँ पर बीआरसी के माध्यम से जो आप लोग कोई स्कूल टैग किया गया टैग किया गया होगा उसमें आप यहाँ पर होंगे। तो ये जो आपका दोनों है, दोनों का यहाँ पर क्या है कि जो आप लोग के यहाँ पर नियुक्ति एवं यहाँ पर आपका पदस्थापन की कार्रवाई 31 जनवरी 2024 तक यहाँ पर पूरी जो है आपकी कर ली जाएगी। अब यहाँ पर सोचेंगे कि नियुक्ति ये कौन सा यहाँ पर आपका नियुक्ति आ गया, तो देखिए ये जो आपका नियुक्ति है जो आप लोग का तदर्थ नियुक्ति पत्र यानी कि औपबंधिक नियुक्ति पत्र जिसे आप प्रोविजनल अपॉइंटमेंट लेटर कहते हैं, तो उसके बारे में यहाँ पर आपका बोला गया है। अब आप लोग सोचेंगे कि क्या फिर से आपका मिलेगा, तो देखिए फिर से सबको यहाँ पर नहीं मिलेगा, बल्कि उनको मिलेगा जैसे यहाँ पर क्या है कि जिनका शिकायत सही पाया जा रहा है तो उनका यहाँ पर क्या है कि उनका रिजल्ट जारी किया जा रहा है, तो नॉर्मल सी बात है वो भी यहाँ पर काउंसलिंग कराएंगे और काउंसलिंग कराने के बाद नियुक्ति पत्र लेंगे जो कि तदर्थ नियुक्ति पत्र, तो ये आपके बारे में यहाँ पर बोला गया है। उसके अलावा आप सभी लोगों को ये भी पता होगा कि शिक्षा विभाग की तरफ से प्रेस विज्ञप्ति भी जारी किया गया था, जिसमें आपका बोला गया था कि टी आर ई टू में जो चयनित शिक्षक अभ्यर्थी हैं और यहाँ पर टी आर ई फर्स्ट के सप्लीमेंट्री रिजल्ट में जो चयनित शिक्षक अभ्यर्थी हैं, यदि आप लोग अभी तक अपना काउंसलिंग और डॉक्यूमेंट्स वेरिफिकेशन नहीं करा पाए हैं तो आप अपना काउंसलिंग और डॉक्यूमेंट्स वेरिफिकेशन 31 जनवरी 2024 तक करा सकते हैं। और जब आप लोग यहां पर 31 जनवरी को कराएंगे तो उस टाइम पे आप लोग का जो तुरंत जो आपके औपबंधिक नियुक्ति पत्र है वो आपका यहाँ पर जो आपके जिला शिक्षा पदाधिकारी होंगे उनके तरफ से आपका दिया जाएगा। तो ये आपके जो नियुक्ति है उसके बारे में आपका बोला गया है। देखिए ये जो आपका पदस्थापन है, पदस्थापन को लेकर भी यहाँ पर क्या है कि शिक्षा विभाग की तरफ से यही जो आपका डेट है इसमें आपका बोला गया है कि यहाँ पर कंप्लीट जो है आपका कर लिया जाएगा। तो अब यहाँ पर ऐसा भी हो सकता है कि यहाँ पर क्या है कि 29 तारीख और 30 तारीख और 31 तारीख हो सकता है कि इन तीन दिनों के बीच में या फिर 29 या फिर यहाँ पर 30 तारीख को जो यहाँ पर इस तरीके से आप लोग टी आर ई टू में चयनित शिक्षक अभ्यर्थी और टी आर ई फर्स्ट के सप्लीमेंट्री रिजल्ट में चयनित शिक्षक अभ्यर्थी हैं, तो हो सकता है कि सभी लोगों का यहाँ पर जो आप लोग का स्कूल आवंटन है वो आप, आपका यहाँ पर शिक्षा विभाग की तरफ से आपका कर दिया जाएगा, क्योंकि ये जो आपका पदस्थापन है उसी के बारे में आपका यहाँ पर जिक्र किया गया है, जो आप लोग का यहाँ पर जो आपका विद्यालय होगा उसमें यहाँ पर पोस्टिंग को लेकर। और जब तक आपका विद्यालय में पोस्टिंग नहीं होगा, मतलब तब तक आपका विद्यालय में पोस्टिंग नहीं होगा जब तक आपका शिक्षा विभाग की तरफ से स्कूल आवंटन जो है आपका न कर दिया जाए। तो हो सकता है कि यहाँ पर उनतीस जनवरी और तीस जनवरी या फिर इकतीस तारीख आप यहाँ पर मान सकते हैं कि इकतीस तारीख तक जो आप लोग का यहाँ पर स्कूल आवंटन है वो आपका यहाँ पर शिक्षा विभाग की तरफ से कर दिया जाएगा। उसके बाद तुरंत आप लोग को पदस्थापन पत्र मिलता है, फिर उसी पदस्थापन पत्र को लेने के बाद तुरंत आपको जो भी विद्यालय आवंटित किया गया है, जो भी आप लोग को विद्यालय मिला है, उस विद्यालय में जाकर आप अपना कार्यभार जो है ग्रहण कर लेंगे। यानी उस विद्यालय में आप लोग का जो पदस्थापन है, योगदान है, वो आप लोग का यहाँ पर जो है आपका यहाँ पर कंप्लीट जो है आपका हो गया। इसके बारे में यहाँ पर आपका बोला गया है। अब यहाँ पर आगे देखेंगे तो आगे आपका बोला गया कि ऐसी स्थिति में यह आवश्यक है कि आयोग ने अपने जो आपका प्रासंगिक पत्र था, जिसके बारे में हमने आपको ऊपर जो है बताया, जो आपका प्रासंगिक पत्र है, पत्र के आलोक में जो परीक्षाफल घोषित करने की सूचना दी गई है वह परीक्षाफल 29 जनवरी 2024 तक अनिवार्य रूप से जो है आप यहाँ पर उपलब्ध करा दी जाए, ताकि नियुक्ति की प्रक्रिया ससमय आपके यहाँ पर पूर्ण जो है आपकी हो जाए। तो इसी को लेकर आप लोग यहाँ पर कंफ्यूज हैं, क्योंकि जो आपका सब्जेक्ट था ऊपर हमने आपको विषय दिखाया, विषय में आपका टी आर ई टू के बारे में बोला गया था और जो आपका पूरक परिणाम था उसके बारे में आपका बोला गया था। और नीचे आपका यहाँ पर बोला गया कि 29 जनवरी तक आप यहाँ पर परीक्षा फल घोषित जो है वो कर दें, ताकि यहाँ पर ससमय रहते हुए जो भी यहाँ पर नियुक्ति की प्रक्रिया है, काउंसलिंग वगैरह की प्रक्रिया है, वो आपके यहाँ पर कंप्लीट जो है आपकी यहाँ पर जो है आपकी करा ली जाए। तो इसको लेकर आप लोग सोच रहे हैं सप्लीमेंट्री रिजल्ट को लेकर, तो ऐसा बिल्कुल नहीं है। आप इस लेटर को, ऊपर वाले लेटर को और आप यहाँ पर नीचे वाले को देखेंगे, आपका यहाँ पर जो बोला जा रहा है वो आपका यहाँ पर जिन अभ्यर्थियों की तरफ से शिकायत जो है किया गया था और उनका यहाँ पर शिकायत सही पाया गया था, तो उनका जो रिजल्ट बीपीएससी की तरफ से जारी किया जा रहा है, तो उसके बारे में यहाँ पर जो है आपका बोला गया है शिक्षा विभाग की तरफ से कि जो आपने पत्र में डेट ना ही डिक्लेयर किए थे और ना ही आप कोई टाइमिंग जो है बताए थे कि इस डेट या फिर इस टाइम तक हम यहाँ पर करेंगे, क्या करेंगे कि ये जो शिकायत की है उनका यहाँ पर रिजल्ट जो है जारी कर देंगे। तो इसलिए यहाँ पर शिक्षा विभाग की तरफ से बीपीएससी को पत्र लिखते हुए शिक्षा विभाग की तरफ से बोला गया कि आप यहाँ पर क्या करिए कि उनतीस जनवरी 2024 तक आप इन लोग का जो जितने भी लोग शिकायत किए हैं उनका यहाँ पर रिजल्ट जो है जारी कर दीजिए, ताकि यहाँ पर क्या है कि हर एक चीज़ कंप्लीट करते हुए जो आपका इकतीस तारीख है, इकतीस तारीख तक यहाँ पर औपबंधिक नियुक्ति पत्र वगैरह और यहाँ पर जो आप लोग का पदस्थापन पदस्थापन वगैरह विद्यालय में करना है तो आपका यहाँ पर कंप्लीट जो है आपका हो जाए। तो ये आपका जो शिक्षा विभाग है, शिक्षा विभाग की तरफ से इस तरीके का आपका पत्र बीपीएससी को जो है आपका प्रेषित किया गया है। अब देखिए इसमें नॉर्मल सी बात है, इसमें यहाँ पर क्या है कि बहुत सारे जो मतलब अन्य लोग हैं उनके माध्यम से यहाँ पर बोला जा रहा है कि यहाँ पर जो आपके सप्लीमेंट्री रिजल्ट है उसके बारे में आपका यहाँ पर जिक्र शिक्षा विभाग की तरफ से आपका किया गया है और आप यहाँ आपका यहाँ पर क्या है कि सप्लीमेंट्री रिजल्ट शिक्षा विभाग की तरफ से आपका जारी किया जा रहा है। तो देखिए इस पत्र के माध्यम से तो यहाँ पर साफ साफ एक तरीके से आप अच्छे तरीके से पढ़ेंगे तो यहाँ पर स्पष्ट रूप से आपका क्लियर लिखा गया है कि ये जो आपका पत्र है इस पत्र में कहीं पर भी आपका B P S C T R E two का जो सप्लीमेंट्री रिजल्ट है उसके बारे में यहाँ पर आपका नहीं बोला गया है। ऊपर जो आपका विषय दिया गया था तो उसमें जो आप लोग का कन्फ्यूजन हो रहा था और एक तरीके से कन्फ्यूजन देखेंगे या फिर जो आप लोग यहाँ पर सोच रहे थे कि बीपीएससी की तरफ से इस तरीके से आपका रिजल्ट जारी किया जा रहा है तो आपका सप्लीमेंट्री रिजल्ट है, तो उसी को लेकर जो आपका सब्जेक्ट है उसको लेकर शिक्षा विभाग की तरफ से बोला गया है कि जो आप लोग यहाँ पर समझ रहे हैं जो आप पूरक परीक्षा फल, तो वो आपका पूरक परीक्षा फल नहीं है, बल्कि जो आपका मेन रिजल्ट है उसी का यहाँ पर जो आपका शिकायत सही पाए जाने पर जो रिजल्ट जारी किया जा रहा है तो उसी का ये आपका अंश है, ये आपका जो सप्लीमेंट्री रिजल्ट है उसके बारे में यहाँ पर कुछ भी जो है आपका नहीं बोला गया है। लेकिन नॉर्मल सी बात है, देखिए बहुत सारे जो अभ्यर्थी हैं आप लोग आंदोलन वगैरह कर रहे थे कि जो आपका पूरक परिणाम सप्लीमेंट्री रिजल्ट है वो यहाँ पर शिक्षा विभाग की तरफ से जो है वो अनुमति मिले और बीपीएससी की तरफ से यहाँ पर जारी कर दिया जाए। तो देखिए वो जो आपका आंदोलन है वो आंदोलन आप जारी रखिएगा। निश्चित तौर पर यहाँ पर काफ़ी ज़्यादा अभ्यर्थी परेशान है क्योंकि थोड़ा बहुत आपका सौ दो सौ रिजल्ट या फिर पचास साठ रिजल्ट का मामला नहीं है, बल्कि जो आपका सप्लीमेंट्री रिजल्ट है उसमें चौदह हज़ार सात सौ बासठ यानी पंद्रह हज़ार से भी आप यहाँ पर देखेंगे पंद्रह हज़ार के लमसम आपका जो सप्लीमेंट्री रिजल्ट है उसमें आपका यहाँ पर रिजल्ट आना जो है आपका बाकी है। तो जो भी आपका यहाँ पर बात रखने को लेकर हो या फिर आंदोलन को लेकर है तो वो आप यहाँ पर निरंतर जो है अपना करते रहेगा। बीच में आप किसी किसी भी तरीके का उस तरीके का बदलाव या फिर चेंज वगैरह करते हैं तो निश्चित तौर पे ये जो आपका ध्यान वगैरह है वो आपका यहाँ से भटकेगा और एक तरीके से जो आपका सप्लीमेंट्री रिजल्ट का मांग है वो आपका यहाँ पर कमजोर जो कमजोर जो है आपका हो जाएगा। तो इस पत्र के माध्यम से कोई आपके सप्लीमेंट्री रिजल्ट के बारे में नहीं बोले गए हैं। आप अपने स्तर से जो कुछ भी सप्लीमेंट्री रिजल्ट जारी करने वाले करवाने को लेकर आप लोग कोशिश कर रहे थे तो वो कोशिश आप यहाँ पर निरंतर जो है वो रखिएगा।
अब यहाँ पर हमने बता ही दिया कि जो भी यहाँ पर आपत्ति जिनका सही पाया गया है उनका यहाँ पर बीपीएससी की तरफ से रिजल्ट जारी भी कर दिया गया है और रिजल्ट जारी भी होगा। और यहाँ पर शिक्षा विभाग की तरफ से आपका डेट उनतीस जनवरी दिया गया है, तो हो सकता है कि यहाँ पर 29 जनवरी तक फिर से यहाँ पर क्या है कि बीपीएससी की तरफ से जो शिकायत किए थे उनका यहाँ पर शिकायत का निस्तारण करने के बाद 29 तारीख तक आप लोग को यहाँ पर फिर से रिजल्ट जो है वो देखने को मिलेगा। बाकी आप यहाँ पर पदस्थापन को लेकर तो देखिए हमने पदस्थापन को लेकर हमने पत्र में ही आपका यहाँ पर बता दिया गया था, मतलब हमारे माध्यम से हम यहाँ पर बता दिए कि यहाँ पर जो पदस्थापन है वो आपका वही पदस्थापन है विद्यालय में पोस्टिंग को लेकर। तो इकतीस तारीख तक यहाँ पर बोला गया कि ये जो आपका जनवरी का महीना चला है अंतिम जनवरी तक यहाँ पर जो आप लोग का पदस्थापन है वो आपका यहाँ पर पूरा जो है आपका कर लिया जाएगा। तो हो सकता है कि यहाँ पर आपका तीस जनवरी या फिर इकतीस जनवरी या फिर उनतीस तीस इकतीस इन तीनों डेट के बीच में आप यहाँ पर समझ सकते हैं कि जो आपके शिक्षा विभाग हैं उनके तरफ से यहाँ पर क्या है कि आप लोग का जो स्कूल है वो आपका यहाँ पर जो आपका स्कूल है वो आपका यहाँ पर आवंटन जो है करना स्टार्ट हो जाएगा। फिर उसके बाद आप अपने ज़िले आप अपने अपने ज़िले में जाकर जहाँ पर भी शिक्षा विभाग की तरफ से जो आपके जिला शिक्षा पदाधिकारी हैं उनके तरफ से कोई स्थान बताया जाएगा, उस स्थान पर जाकर आप लोग अपना जो पदस्थापन प्रपत्र होगा वो आप लोग लीजिएगा। फिर उस पदस्थापन प्रपत्र लेने के बाद आप लोग को जो विद्यालय होगा उसमें आप जाकर कार्यभार यानी जो आपका विद्यालय उसमें आप यहाँ पर ज्वाइनिंग जो है कर सकते हैं। तो इसको लेकर बोला गया। बाकी यहाँ पर काउंसलिंग को लेकर और तदर्थ नियुक्ति पत्र को लेकर ध्यान रखिएगा। जितने भी शिक्षक अभ्यर्थी बीपीएससी टीआरई टू में या फिर बीपीएससी टीआरई फर्स्ट के सप्लीमेंट्री रिजल्ट में आप लोग चयनित शिक्षक अभ्यर्थी हैं, तो यहाँ पर क्या है कि आप लोग अपना काउंसलिंग वगैरह डॉक्यूमेंट्स वेरिफिकेशन नहीं करा पाए हैं तो आप यहाँ पर इकतीस जनवरी डेट ध्यान रखिएगा। इकतीस जनवरी को आप यहाँ पर जाकर करा सकते हैं। यदि मान लीजिए आप काउंसलिंग वगैरह करा ली हैं और अभी तक तदर्थ नियुक्ति पत्र यानी औपबंधिक नियुक्ति पत्र नहीं लिए हैं तो भी आप यहाँ पर इकतीस जनवरी को आप जाकर जो भी आपका बीपीएससी की तरफ से जिला आवंटित किया गया होगा उस जिले के जिला शिक्षा पदाधिकारी कार्यालय में जाकर आप अपना नियुक्ति पत्र जो है ले सकते हैं। आप इसको लेकर मत बोलिएगा कि हमें नहीं पता था या फिर कोई उस तरीके का सूचना नहीं आया। हम आपको यहाँ पर दो तीन दिन से बता रहे हैं कि इस तरीके से आप अपना काउंसलिंग वगैरह करा सकते हैं और औपबंधिक नियुक्ति पत्र ले सकते हैं। यदि इसमें आप यहाँ पर चूक जाते हैं तो फिर बाद में आप डेट को लेकर जो है मत बोलिएगा कि क्या फिर से आपका मौका मिलेगा या फिर नहीं मिलेगा। निश्चित तौर पर बाद में आपका किसी भी तरीके का मौका आपका नहीं दिया जाएगा, क्योंकि बाद में आपका जो लोकसभा इलेक्शन है वो आपका यहाँ पर आ जाएगा। तो इस चीज़ को ध्यान रखिएगा। तो अभी के लिए यही अपडेट है। बाकी जैसे भी जो कोई भी अपडेट होगा, इन्फॉर्मेशन होगा, हर एक चीज़ हम इस platform right to education India जो है शेयर कर देंगे। और अभी तक इस चैनल को आप सब्सक्राइब नहीं किए होंगे, सब्सक्राइब करते हुए बेल आइकन को प्रेस जो है जरूर कर लीजिएगा। मिलते हैं अगले नेक्स्ट वीडियो में, तब तक के लिए thank you, bye bye, take care, all the best, thank you for listening, God bless all, thank you.